वन्दे ब्रह्म पुरादिपम् श्रि सहजा नंदम् चमो लाक्षरम् श्रे अस्कारण सद्गुने कनिलयम् श्रे प्राग जिम् भावतर् ब्रह्मु पासन धारकं गुरुहरिम् यग्नम् तथा योगिनम् पृत्यवं प्रमुखं महांतम निशं श्रे जिस्वरूपं मुदान् महिमानो महिमा प्रवचन मालामा सवने साष्टांग प्रणाम जैस्वामि नाराण हैपि, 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 έपि, वचनाम्र द्यूश्रताप दिमात्सव हैपी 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 प्रमुक्स्वामी महला शताप्दी महस्व हैपी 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 श्री वचनाम्रत निरूपण अक्षरधाम ना अधिपति परव्रम्म परमात्मा श्री स्वामी नर्ण भगवान ने अपने वचनाम्रत द्वारा सामडी रयाचिये भगवान स्वामिनारणने क्यारे पण जागरात सपना के शुशुप्त्य वस्ता मा गोब्रा पणु गम्तु न थी ये व्यावार होई, आचार होई, विहार होई, आहार होई, समजन होई, उपासना होई, भक्ती होई, गिनान होई, एक कोई मा पणु गोब्रा पणु गम्तु न थी येना अनुसंदानमा भगवान स्वामिनाराण सारुमपुर प्रक्रणना चोथा वचनामरत्मा स्वयम प्रकाशानन स्वामिना प्रष्णनों जवाब आपिरया छे फरिति माँचिये अन येना उपर्थोडा उंड उतरिये पछे स्वयम प्रकाशानन स्वामिये प्रष्ण पुछो जे हे महराज आत्मा अनात्मानी चोखी जे विक्तिते केम समझवी जे समझवे करिने आत्मा अनात्मा एक समझायद नहीं पछे श्रीजी महरा गुल्या जे एक श्लोके करिने अत्वा बेश श्लोके करिने अत्वा पांच श्लोके करिने अत्वा सो श्लोके करिने अत्वा हजार श्लोके करिने जे चोखो समझायद ये ठीक छे जे समझाणा केड़े आत्मा अनात्माना एक पड़ानों लोचोज रहे नई अने चोखो समझाई जाए तेज समझाण सुखदाई छे अने गोब्री समझाण सुखदाई थती नथी पाहराजने पोताने स्वच्चता पवित्रता निर्मणता पारदर्शतता अतिशे प्रिया छे शिक्षापत्रीनों आपने पाठ करिये तो आपने उड़ीने आखे वड़गे एवी वातो महराजे स्वच्चतानी वातों करी छे महराजे कव शरीर शुद्ध राखो इंद्रियों अंतकर्णने शुद्ध राखो विचारोंने शुद्ध राखो, विहवारने शुद्ध राखो, धनने लक्ष्मीने शुद्ध राखो जिनानने शुद्ध राखो, भक्तिने शुद्ध राखो, वैराज्यने शुद्ध राखो, उपासनाने शुद्ध राखो, समजणने शुद्ध राखो जुवा जईये ने केवोई तो पईशकाए कि शिक्षा पत्री एटले के आपने शुद्ध करवानो महान ग्रंथ छे ज्यां ज्या गंदगी छे गुबरापणु छे अशुद्धी छे अपवित्रता छे भगवान स्वामिदार ने लेश मात्र पण पसंद नती गम्तु नती महाराजे कव संसार माचो व्यावार नोकरी दंदा करो छो यमा व्यावार मापन तमारे शुद्धी करण राखू जोईये यहनी अंद लोचो पोचो होई अशुद्धी होई चोक्खाई न होई तो भगवान ने तो नती गम्तु परणतु आपणने जीवन ने अंदर दुखाववानू महराज एकला माटे शुद्ध वस्तो धारण करीने पोचाना वर्तन द्वारायम समझावा मागेशे ज्यासुदी तमारू मन अने तन आगिनाने उपास्त भक्तिन नियम परिशुद्ध नहीं बने सफेदाय भरा नहीं बने त्यासुदी कोई पन जिवात्मा भगवान ना चरण कमर सुदी पोँची शक्तो न थी। शुद्ध थवानी वाद छे। समझन जारे गोबरी होई गडिक मा पोताने आत्मा माने ने गडिक मा पोताने दे माने गडिक मा पोताने ब्रह्म माने गुणातित माने ने गडिक मा पोते वानियों छे, लुहानों छे, देसाई छे, पटेल छे, कणबी छे, कोडी छे, उन मानवा लागे तो एक गोबरी समझन छे। महरा केटलू सुंदर ही ते वाद करेशिक तमें, एक श्लोके करें समझो, बैस श्लोके करें समझो, पच्चास श्लोके करें समझो, सो श्लोके करें समझो, के हजार श्लोके करें समझो, पर समझी समझने मात्र एकलू समझवानों छे, कि तमें दे नथी, तमें शरिर नथी, तमारू नाम चगन बाई, मगन बाई, नाथाल आल, पिथाल आल नथी, तमें तो ब्रह्म छो, गुणाती छो, आत्मा छो, चैतन नतत्व छो आ समझन चोखी छे, आ समझन पवित्र छे अनि ज्यां सुधी आपने पोताने आत्मा नहीं मानिये, त्यां सुधी आपनी आखना विकारो नहीं टले आपना कान मा जे वासना आसक्ती छेती नहीं टले आपनी जबान नियंद निंद अभावगुण नी वातो करवानी जे प्रवरुत्ती छेती नहीं टले आत्मा पोताने मानिये त्यार पछे आपनी आत्मदर्ष्टी बनी जाए छे परमात्मदर्ष्टी बनी जाए छे ज्यां जुवत्या रामजी दुसरोन भासे रे आपनी आँग पवित्र बनी जाए, कान पवित्र बनी जाए, वाणी पवित्र बनी जाए, मन पवित्र बनी जाए गम्मे तेतला पारायनाने प्रवचन नो सामढ़िये परंतो आ शब्दोने धारवानी ने विचारवानी जरूर छे तमे किटली पारायनो सामढ़िये ने किटली पारायनो करीती आती अगत्यनो नथी परंतो ए पारायनो नी अंदर जे क्यवामा आयो आत्माने परमात्मानो जे महिमा क्यवामा आयो वो समझन चोक्षी बतावामा आवी ए आत्माने परमात्मानो वेग लाग्यो छे आत्मा तर आपनी नजर गई छे, आने आउन नथी सतो एटला माटे तो भूसकाल मा केटला केटला संतक कवी होए, आपने मिठावाडा पाणी नी अंदर चाबुक बोणी न चाबका माराश, तिलक करता त्रिपन गया और जप माडाना नाका गया, आपने तो एक हति लग करिये छे, पन कितलाक संप्रदायोने कितलाक लोको यवाँचे आखो कपाद तिलकति भरी देत आवाई छे, आडो करे, अवलो करे, उबो करे, लांबो करे, त्राशो करे, ए तिलक तानता तानता, जिन्दगी न तेपन वरस जता रया, तो अपना आत्पानो विविचार नथि आवि तो परमात मा कत्व शोंचे मैमां शोंचे यंni सरवोपरिता शोंचे एपोते करता हर्ता च्छे विप्रकानी सम्जण नथि आवितो शोंग खर्यू तिलक करता त्रेपन गया और जप माला ना का गया घणाने माडा 24 से कल्लाग हाथमा आने हाथमा होये छे बोग सारी बाबच्छे माडा फेरव्वी औने माडा लईने मंदिरे जवू बगवान पुर्षोत्तम नारायन नी मुर्ती निसामे उभारेने एकपगे माडा करवी प्रवचन ने पारेन सांबलता वाचर माडा करवी ए बहुँ सारी बाबच्छे परन्तो ए माडा करता करता मनकाना नाका पन गसाई जाए त्यां सुदी माडा कर्या पशे पन देभान बुलाए आत्पानो विचार न आवे आपने समझन चोखी न थाए बगवान स्वामिनारननों जेवो छेतेवो स्वरूप आपने न समझाए यमना साकार पणामा यमना करता अर्था पणामान यमना प्रगट पणामा आपने प्रतिती न आवे तो हीरो घोगे जेए आदो तिलक करता त्रेपन गयान जब माडान नाका गया कथा सोनी सोनी फूट्या कान तोय न आयो अखा ब्रह्म गिनान गणा तो कॉलर चड़ावी ने वातो करता यमें आ फलाना वक्तानी आटली पारायनों सामळी लाख लाख मानस बेगुत थतु अतु आ प्रवचनों सामळया आ सज्ज्यायमा देए छे न आटली पद्रियात्रा करी न आटली चारदामनी तिर्थयात्रा करी गणू गणू सामळया पछी कान पन पाकी जाय तो पन अखो भगा तेम केशे कि तो इन आयू ब्रह्म गिनान पगवाननू गिनान नायू समझन पाकी नथे शमझन चोक्कि नथे मन वाने इंद्रियों अंतकरण पवित्र न थया रदै पवित्र न थयू राक देश न इर्ष आभिमान ती बरिला रया तो आभी प्रकार ने गोबरी क्रिया ने गोबरी समझन ने गोबरो आहार ने गोबरो विहार भगवान स्वामीना रण केछे के क्यारे पण एने भगवाननों आनंद लिवाद यतो न थी समझवानू छे चोक्खु समझवानू छे सिद्धी लिटी नी समझन धरड करीने राकवी योगी बाबा घणी वकत पात करता चे सिद्धी लिटीनी समझन इतले शों कि जेनी आपने माडा करिये छे, पूजा करिये छे, दर्शन करिये छे, जेनी कंटी गळा मा दारण करी छे, जेनो तिलक्ष चान लोकपाण मा आपने रख्यो छे ए सहजानन स्वामी सर्व अवतार ना अवतारी अक्षरधाम न अधिपती परभ्रम परमात्मा पुरुशत्तम नाराण छे, अनन्द कोडी ब्रह्मान न एक मात्र करता हरता छे, सदा साकार छे, प्रगड छे अने गुणातितानन स्वामी जुनागन न जोगी ए अक्षरधाम न अवतार छे भगवान पुरुशत्तम नाराण ने रेवानु धाम छे जेना एक एक रोमनी अंदर अनन्द कोडी ब्रह्मान नो परमानुनी माफग उड़ता फरे छे एवा भगवान पुरुशत्तम नाराण सहजानन स्वामी गुणाति संतनी अंदर प्रगट आपणने मल्या छे आनु नाम चोक्षी लीटीनी समझन आक्टो समझायो पछे आने बिजु कहीं समझवानु बाके रेतो नतली इतला माटे आपणी बिएपी संस्थानो एक सिद्धान तश्टोक छे गुणाति तोक्षरम ब्रह्म भगवान पुरुशत्तमा जनो जानन इदम सत्य मुच्यते भवबंदनात गुणातितानन स्वामी अक्षब्रमनो अवतार अने सहजानन स्वामी सरव अवतार अवतारी आट्टो जे जाने छे मुच्यते भवबंदनात भवबंदन माती मुक्त थाई जाये छे नक्षरदामनो अधिकारी थाई जाये छे आ चोक्षी समझन छे आत्मा ने अनात्मानो विवेक आपनी पासे नथी बिजा लऊकेक व्यावारिक सांसारिक विवेक आपने जीवता होईये छे ए प्रमाने आपनो वर्तन थतु आछे बोलू चालू बैसु बोठु ए विवेक पूर्ण होई छे पना अध्यात्मिंग मार्ग मां आ विवेक आपने चुकी जईये छे एनो आपने विचार सुद्धा पन आउत्व नथी वर्षोन सत्संग पछे शिविरोध भर्या पछे अधिवेशन मा भाग लिदा पछे संचालक बिन्या पछे कठावार्ट प्रवचनों पारायनों कर्या पछे पण आपन ने चोकिस सम्झन द्रण नसी थती क्या आपन ने आत्पनों विचार नती आओतों परमास्पनों विचार नती आओतों गोबरी समझन गोबरा पणु दूर करवा माटे भगवान स्वामिनारणा पुर्थी पर पजहरा छे क्या सुधिया आपने गोबरा रैशु पले शरीरो पर कपडा आने दागी ना सारा सारा धारन कल्या होए पना आपनु मन गोबरू छे आपना नेत्र गोबरा छे आपनी वाणी गोबरी छे आपना कांध गोबरा छे आपना विच्चार व्यहवार गोबरा छे ये शुद्ध नहीं बने परंपवित्र नहीं बने निर्मण नहीं बने त्यां सोदी भगवान पुर्षोत्तम नायन नो अनन्द आपने प्राप्त नहीं थाए सुख प्राप्त चकरवू हो आई तो समझाण ने सुधार्वी पडशे आचार विचार वियावार बोलू चालुआ बद्धाने सुधार्वा पडशे माते चोखो समझे जे आत्मा ते मारा जेओ गोण देने विशे एक आउतो न थी अने जड दुख अने मिठ्या रुभजिधे तेना जे गोण तेहुं चैतन नती मारे विशे एक आय आउतो न थी एवी विक्ति समझीने अने अत्या निरवास निक्तैने चैत्यन्य रुप्थको पुरुषोत्तम अगवाननु सिंत्वन करे एवो जे जड चैत्यननों विवेक्तने द्रःड विवेक जानवो जड अने चैत्यननों विवेक आपणने आवी जाय अने पोते पोताने चैतन्य माने ने ब्रह्म माने ने अक्षर माने ने गुणातित माने ने पुर्षोत्तम नारणी निर्वास्निक पणे करिने भक्ती करे, चिंत्वन करे, सेवा करे, दर्षन करे तो समझू कि एने जड चैतन्य नो विवेक आवी करो आ विवेक धड़ करवानू छे आपने नजरनी सामें जेकने देखाई छे तमां वस्तु जड़ छे परिवर्तन शिल छे, नाश्वन्त छे प्रापन ने मोह एटलो लाग्यो छे कि जे सक्त्य वस्तु छे येने सक्त्य मानी ने बैठा छे सक्त्य छे, येने सक्त्य ता नो स्विकार करीने जोवानों विचार के समय अवणी पासे नठी आने घड़िक बोताने आत्मा रुप माने आने घड़िक देर रुप माने ने स्रेनू चिंत्वन करे येने गोबरो जाणो आ मारगे चल्टा पछी पन थोड़ा समय ना माटे पोता ने आत्मा मानतो होई तो पन जो दे रूपे वर्ततो होई तो महराजी एवा तिलक चान लावाडा भगत ने भगवा कपडा पेरेला साधुने पन महराजे गोबुरो कहयो छे परितिमा चिये अने गडिक पोता ने आत्मा रूप माने अने गडिक दे रूप माने ने स्त्रिनु चिन्त्मन करे येने गोबुरो जानवो माटे एना अंत्रमा सुक न आवे जेम सुन्दर अम्रो सर्खो अन्न होए अने तेमा थोडोग जेर नाकिव होए तो ती अन्न सुकदाई न थाई सामू दुखदाई थाई छे तेम आठे पोर आत्मानो विचार करिने एक गड़ी पोताने देरोख पानेने स्रिनुचिंद्वन करे एटले अनो सर्वे विचार दूरुमा वड़ी जाई छे माटे अच्यंत निर्वासनीक थवा एवो चोखो आत्म विचार करवो निर्वास्निक थवा माटे महराजे कवुके पोथाने आत्मा मानवानू छे, आत्मा साक्षातकार करवानू छे, आत्मा ग्णान और आत्मा साक्षातकार कई रिते था एतो वेदो शास्त्रो और महराज वचना मरत्मा एक जुपाय बतावे छे ज़े परम एकांति गुणाति संत घे एमा प्रीती करवामा आवे एमा हेत करवामा आवे आत्म बुद्धी करवामा आवे तो एना संगे करिने, एनी कुपाये करिने, एनी सेवाये करिने एना राजी पाथी आपनों देभाव टली जाए छे, आपनी अनसमजन दूर थाई छे अने आपनामा दर्म, गिनान, वैदाग्य, विवेक, सैयम, आचार, विचारावदू, परिपूर्ण रिती आवे छे दरड़ थाई छे महराज एटला माटे वचनामा वर्तालना अग्यार मामा कवो के सत्पुरुष्ट मिशे प्रीपी ये आत्मदर्शन मुसाधन छे आखो बन करीने अंदारी कोटडी माँ अपने पलाठी वाडीने कल्लाको सुधी बैठा रहिये तो पन आपने आत्मा नहीं देखा आये न आत्मानों विचार नहीं आवे मनमा अज्जारो लाखो प्रकार ना विचारो न संकल्प विकल्प जाक्षे शमसे अंदारू अंदारू देखा शे कई भास नहीं थाए पन सत्पुरुष्ट नी अंदर प्रीति आपने थाई तो एनी कृपाये करीने आपनों देभा टड़वानों छे आपनी अंसमजण दूर्थवा नी छे आपनी समजण मा आपनी उपासना मा आपना ग्णान मा आपना आचार विचार विचार विवार नी अंदर शुद्धी क्यारे आवा निके संत मलशे त्यारे ने संत मा प्रीति थशे त्यारे सत्पूरिष्णे वेशे प्रिती आत्मदर्शननु साधन छे सत्पूरिष्णे वेशे प्रिती ये भगवाननो महिमा जानानु साधन छे अने सत्पूरिष्णे वेशे प्रिती ये भगवानना साथ्षात दर्शन थयानु पन साधन छे वेदोमा उपनिशदोमा आज वात बतावाम आवी छे रहोगन राजाने पन भरज्यड भरज्ये त्यां सुधी कहू के विना महत पाद रजोबिशेकम त्यां सुधी संतनी कुरपाद रष्टी न थाए त्यां सुधी आपने चोकी समझन न थिया हो चे गडबड गोटो न परभू मोटो आपने गणा यवा समाजनी अंदर यवा लोकों ने जोईये छे एक कज रटन करता हो चे आपने तो बद्धा भगवान हर्खा न बद्धा साधू हर्खा संतो एक माला न मनका यमा कोण नाना न कोण मूटा बजा धर्म हर्खा छे ने आउँ क्यावा वाड़ा पन आपने सामल्या चे पन साकी समझन क्यारे आपनने आवे के जेने आवा परम एकांती गुणाती संतनो योग थयो एनी सेवा करी एनी मनकर्म वचने आगना पाली तो दिरी दिरी संतनी कुरुपाय करीने चोक्षी समझन आवे छे यने पाछिवरत्ती वड़े छे जानपणु आवे छे अंतरदश्टी थाई छे भगवान नो जेम छे ते महिमा समझाय छे उपास्तना नीने नियम दर्मनी द्रडता थाई छे तो आत्माने अनात्पानो जे विवेक छे या अध्यात्मिं बार्गमा अती शे अनिवार्य साधना छे अम्मेश्ट अमाटे आ विचार करता रहिए आत्माने अनात्पानों साक्षात्कार के यनो जे विचारनी द्रडता अपणने आवा गुणाती संत द्वारा थाई छे ए मूलने पकड़िये मन दार्या गम्मे तेटला साजनों करीशु अने हज्जारो वेदोपनी शदोना श्लोकोने मंत्रो सामलेशु तो अपन आत्मगिना नई लादे देवाव नई टळे तो उपाई मत्र आपना माटे वर्तमान समयमा गुरुहरी प्रमुक्ष्वामी महराज ने महान स्वामी महराज जेवा गुणाती संत नो आपनने बेटो थेव छे येमा प्रिती नात्मबुद्धी थाई जाय चो आपने बिजी कोई साधना करवानी नरे यमनी कुरुपाये करिने अशिर्वादे करिने आपने आत्माने अनात्मनों विभेख सिद्ध तशे महिमानी विशेष वात्व आपने आवतिकालना प्रवचन्मा आज वचनामरत्ना मद्यमति सामलेशू सवने सास्टांग प्रणाम जै स्वामीन राण आए स्वामी नाराण, आए स्वामी नाराण